फ्रेंड्स, आज के स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Google Business Profile का इंस्टेंट verification के बारे में। आपने बिल्कुल सही सुना, Google Business Profile को आपको क्रिएट करने के बाद आपको वेरीफाई करना होता है और वेरीफाई करने का अलग-अलग प्रोसेस है, लेकिन मोस्ट ऑफ the case में हमने देखे हैं लोग वेरीफाई नहीं करा पाते हैं और प्रोफाइल सस्पेंड रहता है, पब्लिक के लिए विजिबल नहीं होता है। आज मैं इस स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको दो प्रोसेस बताऊंगा जिस प्रोसेस के तहत आप आपका प्रोफाइल को इंस्टेंटली इमीडिएटली आप वेरीफाई कर पाएंगे। इसमें मैं दो प्रोसेस बताऊंगा। प्रोसेस टू में जो मैं आपको स्टेप एक्सप्लेन करूंगा वो स्टेप अगर आप फॉलो करेंगे, जैसे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, अगर वो सेम स्टेप आप फॉलो करेंगे तो मेरा गारंटी है हंड्रेड परसेंट नहीं थाउजेंड परसेंट गारंटी है आपका प्रोफाइल इंस्टेंट वेरीफाई हो जाएगा। और उसमें जो verification मेथड एनेबल होगा वो भी सबसे ईजीएस्ट verification मेथड एनेबल होगा। मतलब आपने आपका फ़ोन नंबर पे कोड आएगा या फिर एसएमएस पे आपको कोड आएगा, तो उस कोड डाल के आप इंस्टेंटली वेरीफाई हो जाएंगे, वो भी लाइव हो जाएगा, मतलब आपको री वेरीफाई करना नहीं पड़ेगा या सस्पेंड नहीं होगा। तो मैं पूरा का पूरा एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ। आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, वीडियो लंबा होगा क्योंकि ये वीडियो को मैं आपको आराम से प्रॉपर तरीके में एक्सप्लेन करूंगा ताकि सभी लोग समझ सके। आपको अभी ये वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ आप आइदर आपके कंप्यूटर में आप कहीं पे नोटपैड पे आपको प्रोसेस लिखना है, स्टेप लिखना है, या फिर आपको पेन पेपर पे आपको स्टेप लिखना है। वीडियो अगर आपको लगे कि आप नहीं समझ पा रहे हैं, थोड़ा स्लो करके देख सकते हैं ताकि आप कोई भी स्टेप को जो है ना आप मिस ना करें। और ये सारे स्टेप देखने के बाद अगर आपको लगता है कि आप कर पाएंगे तो इस प्रोसेस को जरूर ट्राई करें। वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगता है कि नहीं ये प्रोसेस मेरे से नहीं होगा, प्रोसेस बहुत डिफिकल्ट है या ये प्रोसेस में टाइम जाएगा, मैं शायद नहीं कर पाऊंगा, तो हमारा पेड सर्विस है जो हम आपके लिए करके देंगे। गारंटी आपका प्रोफाइल रैंक हो जाएगा, आपका प्रोफाइल लाइव हो जाएगा, इंस्टेंट वेरीफाई हो जाएगा। सो वीडियो लंबा है, इंपॉर्टेंट है, गारंटी मैं दे रहा हूं प्रोफाइल को इंस्टेंट वेरीफाई करने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, शुरू करने से पहले एक चीज मैं आपको बता दूं, ये जो मैं आपको अभी वीडियो शेयर कर रहा हूं ये हमारा प्रीमियम कोर्स का हिस्सा है। आपको अगर हमारा कोर्स चेक करना है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप जाके जरूर चेक कर सकते हैं और प्रीमियम कोर्स का हिस्सा है, इसके लिए वीडियो आपको प्लीज़ आपको ध्यान से देखना है। ऐसे मत सोचना कि भाई यूट्यूब पे है और देख लेते हैं या फिर थोड़ा देख के स्किप कर देते हैं, ऐसा मत करना।
सो, पहला हम बात करेंगे प्रोसेस वन के बारे में। सो, पहला है प्रोसेस वन। अब ये जो प्रोसेस वन मैं एक्सप्लेन करूंगा, ये प्रोसेस वन जो है ये गूगल पे डिपेंड है कि आपका प्रोफाइल को इंस्टेंट वेरीफाई करेगा कि नहीं करेगा। मैंने जैसे शुरू में बताया दो प्रोसेस बताऊंगा। प्रोसेस वन गूगल पे डिपेंड करता है आपका प्रोफाइल को इंस्टेंटली वेरीफाई कराएगा कि नहीं कराएगा। उसके लिए कुछ स्टेप है, अभी आपको स्टेप को ध्यान से सुनना है। प्रोसेस वन के हिसाब से अगर आप जाना चाहते हैं, उसमें आपका Google Business Profile पे अगर आप इंस्टेंट वेरीफाई कराना चाहते हैं, ऐसे केस में आपका स्टेप वन है आपका वेबसाइट होना चाहिए। आइदर आपका वेबसाइट होना चाहिए, कंपलसरी आपका वेबसाइट होना चाहिए। और फिर अगर मान लीजिए कि आपका वेबसाइट नहीं है तो आपको वेबसाइट क्रिएट करने होंगे, न्यू वेबसाइट आपको क्रिएट करने होंगे। अगर आप चाहते हैं आप किसी फ्रीलांसर से, किसी डिजिटल मार्केटर से क्रिएट कर सकते हैं। हम भी पेड सर्विस है हमारे, हम भी वेबसाइट क्रिएट करके देते हैं। सो, यहाँ पे पहला कंडीशन है स्टेप वन पे, प्रोसेस वन पे कि वेबसाइट होना चाहिए या फिर क्रिएट करना पड़ेगा। दूसरा जो प्रोसेस है वो है आपको आपका वेबसाइट को जीएससी से वेरीफाई करना पड़ेगा। जीएससी मतलब गूगल सर्च कंसोल। अभी आपका वेबसाइट होना चाहिए, स्टेप वन बता दिया। स्टेप टू बता दिया आपको कि आपका वेबसाइट जो है गूगल सर्च कंसोल से वेरीफाई करना पड़ेगा। आप में से बहुत सारे लोगों को शायद गूगल सर्च कंसोल नहीं समझ में आएगा क्योंकि इतना आप टेक्निकल नहीं हो। ऐसे केस में आपने जिससे वेबसाइट बनवाए थे उसको आप बोलिए कि आपका वेबसाइट को गूगल सर्च कंसोल में वेरीफाई करके दे देवे। अगर मान लीजिए कि आपका वेबसाइट पहले से एग्जिस्ट करता है तो आप जिनसे बनवाए थे उनको कांटेक्ट करिए, कांटेक्ट करके बोलिए कि आपका वेबसाइट को वो गूगल सर्च कंसोल के साथ वेरीफाई करवा देवे। तो ये दोनों प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद उसके बाद जो है आपको आपका Google Business Profile बनाना चाहिए, उससे पहले नहीं बनाना चाहिए। मतलब वेबसाइट नहीं है और आप ट्राई कर रहे हैं, आपका वेबसाइट को जीएससी के साथ आपने गूगल सर्च कंसोल के साथ आपने वेरीफाई नहीं करवाए हैं, आप ट्राई कर रहे हैं Google Business Profile क्रिएट करने का, मत करना। ये दोनों प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको Google Business Profile बनाना है और उसको वेरीफाई करवाना है। ऐसा केस में कुछ रेयर केस में, कुछ रेयर केस में गूगल जो है इंस्टेंटली वेरीफाई करवा देता है प्रोफाइल को, लेकिन कुछ केस में वो नहीं कराता है। जैसे कि मैंने शुरू में बताया कि ये गूगल पे डिपेंड है, आप पे मेरे पे डिपेंड नहीं है। फॉलो हमने स्टेप ठीक से फॉलो किया है, लेकिन कुछ परसेंटेज चांसेस है कि आपका प्रोफाइल जो है लाइव हो जाएगा, कुछ परसेंटेज लाइव नहीं होता है। इसके लिए ये मैंने आपको बताया, ये है प्रोसेस वन। अभी आप रुकिए, ये प्रोसेस वन सुन के आपको लग नहीं जाना है प्रोसेस वन पे। अभी मैं आपको बताऊंगा प्रोसेस टू। ये प्रोसेस टू जो है ये गारंटी है, हम लास्ट दस साल से यही चीज कर रहे हैं, हमारे एक्सपीरियंस को आपको शेयर करने वाले हैं। तो प्रोसेस टू आप ध्यान से समझ लीजिए, समझने के बाद आप डिसाइड करिए। इसमें मैं आपको बता रहा हूं कि मेरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है, मैं जिस तरीके में अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा, अगर आपने ये तरीका फॉलो किया तो गारंटी आपका प्रोफाइल इंस्टेंट वेरीफाई हो जाएगा, इमीडिएट लाइव हो जाएगा। बहुत सारे लोगों के साथ हमने ये किए हैं। अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद, प्रोसेस टू समझने के बाद अगर आपको लगता है कि नहीं आपसे नहीं हो पाएगा, हमारा पेड सर्विस ले सकते हैं। जो क्या है कैसे है मैं आपको एंड में एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अभी इस प्रोसेस को आप स्टेप वाइज फॉलो करने के लिए पेन पेपर निकाल लीजिए या फिर आप आपके पीसी में नोटपैड में आप लिखिए। शुरू करते हैं प्रोसेस टू। अब ये प्रोसेस टू, जैसे मैंने प्रोसेस वन पे बताया गूगल पे डिपेंड है, प्रोसेस टू जो मैं गारंटी दे रहा हूँ हंड्रेड परसेंट वो आप पे डिपेंड है। आप पे यानी जो इस प्रोसेस को करने वाले हैं उस पे डिपेंड है। अगर आपने प्रोसेस को राइट तरीके में किया तो गारंटी है, अगर आपने राइट तरीके में नहीं किया तो कोई भी गारंटी नहीं है। सो, अभी सबसे पहले इसमें स्टेप है, बहुत सारे स्टेप है। पहले स्टेप वन, प्रोसेस टू में स्टेप वन है, आपको एक लिस्ट बनाने पड़ेंगे। वो लिस्ट है N P A W D. आपको लिस्ट बनाने पड़ेंगे। लिस्ट बनाने पड़ेंगे मतलब आपके पीसी में या फिर आपके वर्ड फाइल में या फिर एक्सेल फाइल में आपको name, N for name, P for phone number, A for address, W for जो है वेबसाइट, डी फॉर ए डिस्क्रिप्शन, इसका लिस्ट बनाना है। आप में से बहुत सारे लोग बोलोगे ये तो मेरे को मालूम है, ये तो सिंपल है, मेरे को मालूम है ये। आपको ये जो लिस्ट बनाने के लिए मैंने बोला एन पी ए और डब्ल्यू डी, ये आपको दिल पे या दिमाग पे नहीं रखना है, आपको वर्ड फाइल पे आपको डालना है या एक्सेल फाइल पे डालना है। जो भी आप नाम रखना चाहते हैं उसको आप लिखिए वहाँ पे। जो भी आप फ़ोन नंबर आपके बिजनेस प्रोफाइल पे आप डालना चाहते हैं ये आप लिखिए वहाँ पे, और जो भी एड्रेस आप डालना चाहते हैं वो लिखिए। वेबसाइट क्या होगा आपका, मान लीजिए कि वर्दा डॉट इन या फिर RND digital dot in, जो भी आपका डोमेन होगा वो आप लिखिए, और जो भी आप डिस्क्रिप्शन आप लिखना चाहते हैं वो भी लिखिए। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखते वक्त आप तीन चार वेरिएशंस के डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। एक वेरिएशन आप कर सकते हैं 750 कैरेक्टर्स का, दूसरा 1000 कैरेक्टर्स का, तीसरा 1500, चौथा 2000 कैरेक्टर्स का आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। लेकिन उस डिस्क्रिप्शन पे आपका जो ब्रांड नेम होना चाहिए, आपके बिजनेस के रिलेटेड ब्रांड कीवर्ड्स होना चाहिए, जो प्रोडक्ट सर्विस आप प्रोवाइड करते हैं वो कीवर्ड्स होना चाहिए। लेकिन ये आपको लिखना है। अब ये प्रोसेस वन जब हम कर रहे हैं, सॉरी स्टेप वन जब कर रहे हैं, इस टाइम पे हमें Google business profile create नहीं करना है। मतलब हमको प्रोफाइल क्रिएट करने से पहले, जैसे हम होता है ना, शादी है, शादी का डेट फिक्स हो गया, मान लीजिए कि दिसंबर 10 तारीख को हमारा शादी है, लेकिन शादी से पहले हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं। शादी से पहले मान लीजिए कि लहंगा सिलवाते हैं, आर्टिस्ट फाइंड आउट करते हैं, अपना बैंक्वेट फाइनल करते हैं, डेकोरेशन वाले के पास जाते हैं। सिमिलरली अभी ये सारे स्टेप है, शादी तो बाद के बाद में है, सबसे एंड में है। सिमिलरली यहाँ पे Google Business Profile जो है क्रिएट करेंगे और उसको वेरीफाई करेंगे सबसे एंड में है। अभी मैंने आपको स्टेप वन पे बता दिया, आपको ये लिस्ट बनाना है। समझ में आ गया? लिस्ट बनाइए। अभी इस वीडियो खत्म होने के बाद लिस्ट बनाइए। स्टेप वन आपने नोट डाउन कर लिया। अब आते हैं स्टेप टू। ये स्टेप को आपको ध्यान से समझना है। आपको आपके पीसी पे या फिर आपके मोबाइल पे क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर आप ओपन कर लेना। क्रोम ब्राउजर ओपन करके आपने अभी जो आपने लिस्ट बनाए हैं, आपने नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर, वेबसाइट, ये जो आपने लिस्ट बनाया है, आपको इस नाम पे आपको गूगल पे सर्च करना है। आपको आपका फ़ोन नंबर डाल के आपको गूगल पे सर्च करना है। आपको आपका एड्रेस डाल के आपको गूगल में सर्च करना है। आपका वेबसाइट जो आप चाह रहे हैं कि मैं ये वेबसाइट बनाऊंगा, डोमेन नेम, उसको आपको गूगल में सर्च करना चाहिए। साथ साथ इसका कॉम्बिनेशन करके भी आप गूगल में सर्च कर सकते हैं। नाम और फ़ोन नंबर डाल के गूगल में सर्च करिए, नाम और एड्रेस डाल के आप गूगल में सर्च करिए और गूगल में सर्च करके आप देखिए कि जो नाम पे आप क्रिएट करना चाहते हैं क्या उस नाम पे पहले एग्जिस्ट करता है, क्या उस नाम पे किसी और का है। यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा कि गूगल में अगर सर्च क्वेरी में आ रहा है, आप जिस नाम से सर्च किए उस नाम पे आ रहा है और ये लिस्टिंग या जहाँ पे भी जो भी आ रहा है वो आपने ही बनाए हुए हैं, तो इमीडिएटली वो सारे आप डिलीट कर दीजिए। मतलब वहाँ पे आपने ठीक से नहीं बनाए होंगे, वो सारे आप डिलीट कर दीजिए। जो आपने बनाए हैं और आप सर्च कर रहे हैं तो वो दिखाई दे रहा है, वो सारे आप डिलीट कर दीजिए। अगर मान लीजिए कि आपने सर्च किया आपका नाम जो आप रखना चाहते हैं या फिर आपका मोबाइल नंबर और नाम साथ में मिला के सर्च कर रहे हैं, लेकिन वो आपने नहीं बनाए हैं, जो सर्च हो रहा है वो किसी और ने बनाया है, ऐसे केस में आप वो नाम या फिर वो नंबर आप नहीं रख सकते। आपको दूसरे नाम और दूसरे नंबर रखना पड़ेगा जो यूनिक होगा। किसी और के बिजनेस प्रोफाइल पे वो नाम नहीं होना चाहिए, किसी और के बिजनेस प्रोफाइल पे वो एड्रेस नहीं होना चाहिए, किसी और के बिजनेस प्रोफाइल पे वो डिटेल्स नहीं होने चाहिए। तो गूगल में ये सारी डिटेल्स सर्च करके आपको खास ये ध्यान रखना होगा कि अगर आपने कुछ चीज़ें आपने ट्राई करते करते इसका उसका वीडियो देखते देखते आपने बनाए हैं तो वो सबको डिलीट मार दीजिए, रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए। अगर आपने नहीं किए हैं लेकिन इसी चीज़ में दिख रहा है तो वो आपको चेंज करना है। जो पहला आपने लिस्ट बनाया वो लिस्ट को आपको अगेन रीलिस्ट करना है, दोबारा बनाना है। अभी तक आपको जो है Google my business create नहीं करना है। सो अभी हमने स्टेप टू समझ गए। पहला स्टेप क्या समझा, लिस्ट बनाया। दूसरा स्टेप क्या समझा, गूगल में उसको सर्च करके देखा और देखने के बाद क्या डिसाइड किया, अगर गलती से गलत गलत चीज़ें बना है डिलीट मारना है, अगर किसी और ने बनाया है उसको हमें जो है चेंज कर देना है, मतलब हमें अभी नाम और अगेन नंबर वगैरह चेंज करना होगा।
उसके बाद आते हैं फ्रेंड्स स्टेप थ्रू थ्री। अब ये स्टेप थ्री जो है ये क्रिएशन वाले मोड है। अब आपको क्रिएट करने होंगे। क्या क्रिएट करने होंगे? Google Business Profile नहीं, आपको क्रिएट करने होंगे बहुत सारे चीजें। पहला चीज आपको क्रिएट करना होगा आपका वेबसाइट। अब वेबसाइट आप खुद क्रिएट कर सकते हैं, किसी से भी करा सकते हैं, लेकिन आपको वेबसाइट क्रिएट करना होगा। वेबसाइट क्रिएट करते वक्त again name, address, phone number और डिस्क्रिप्शन सेम होना चाहिए वेबसाइट में, जो आपके Google Business Profile पे आप डालना चाहते हैं। उसके बाद आपको क्रिएट करना होगा लोकल लिस्टिंग। अब लोकल लिस्टिंग मतलब मान लीजिए कि आप बॉम्बे में है, आप दिल्ली में है, आप कलकत्ता में है, आपके लोकल एरिया में जो भी सारे साइट्स है वहाँ पे आपको लिस्टिंग कराना है। और वहाँ अगेन लिस्टिंग कराते वक्त आपको आपका name, address, phone number, website और डिस्क्रिप्शन आपको सेम रखना है। मतलब आप मान लीजिए कि मैं बॉम्बे में हूँ, मैं गूगल में सर्च करूंगा local listing sites in Mumbai या local listing sites in Maharashtra, local listing sites in Delhi, local listing sites in Orissa, ऐसे मैं सर्च करूंगा करके हमारे आप जो भी एरिया से होंगे उस एरिया का जो भी लोकल लिस्टिंग साइट्स होगा उसमें आपको लिस्टिंग करना है। अब ये जो लिस्टिंग करोगे इसमें एक दो साइट्स पे लिस्टिंग नहीं करना है, मोस्ट ऑफ द साइट्स पे आपको लिस्टिंग कर लेना है जो सारे साइट्स अवेलेबल है आपके लोकल एरिया में। और ये इसको कंटिन्यू करते रहना है, मतलब एक आज आपने दो किए, कल दो किए, परसों दो किए, ऐसे आपको कंटिन्यू करते रहना है। लेकिन अभी भी आपको Google My Business Profile नहीं बनाना है। सो आपने लोकल लिस्टिंग कंटिन्यू किया, आपने वेबसाइट आप बना रहे हैं, वेबसाइट बना लेना, लोकल लिस्टिंग आपने क्रिएट कर दिया बहुत सारे जगह पे। उसके बाद आपको सोशल मीडिया प्रोफाइल बनाना है। सोशल मीडिया प्रोफाइल बनाना है मतलब आपको आपका फेसबुक बनाना है, आपका इंस्टाग्राम, आपका लिंक्डइन, आपका ट्विटर, आपका यूट्यूब, आपका विमियो, आपका स्नैपचैट, अगर आपके कंट्री में टिकटॉक है तो टिकटॉक। सो मतलब जितने भी सोशल मीडिया हो सके हर जगह पे आपको बनाने हैं आपके प्रोफाइल। अगेन कॉमन ये चीज़ ध्यान रहे कि आप सोशल मीडिया प्रोफाइल बनाएं, वहाँ पे भी आपका नेम, एड्रेस, फ़ोन नंबर आपको सेम रखना है। हो सकता है आपका सोशल मीडिया हैंडल थोड़ा सा उन्नीस बीस हो, लेकिन हैंडल्स छोड़ के, सोशल मीडिया हैंडल्स छोड़ के जो नाम जो है वो सेम होना चाहिए। Name, address, phone number, website, description आपका सेम होना चाहिए सोशल मीडिया में भी। अब सोशल मीडिया आपने बना लिया और सोशल मीडिया बना के आपको चुप नहीं बैठना है। सोशल मीडिया को सोशल मीडिया के तरीके से आपको यूज करना है, उसमें आपको कंटिन्यूसली पोस्ट करना है जिसे दूसरे कंपनियां करते हैं। तो ये आपने कर लिया। उसके बाद आपको साइटेशंस करने होंगे। साइटेशंस मतलब अभी तक आपने जो है आपने लिस्टिंग नहीं बनाया, अभी ये स्टेप में मैं बता रहा हूं आपको, आपको साइटेशंस करने होंगे। अब साइटेशंस आपने मेरे वीडियो देखे होंगे जिस वीडियो में मैंने साइटेशन टाइप बताया था। आपको यहाँ पे मेजरली तीन टाइप के साइटेशंस पे ध्यान देने होंगे। पहला साइटेशंस आपको करना होगा जो है मेजर साइटेशंस।
मेजर साइटेशन मतलब आपको just dial, India mart, trade India, इस टाइप के जो बड़े बड़े साइट्स है उससे आपको लिस्टिंग कराने होंगे और ये प्रोसेस को आपको कंटिन्यू करना होगा। जितने भी बड़े साइटेशन साइट्स है वहाँ आपको लिस्टिंग कराने होंगे और उधर भी आपका नेम, एड्रेस, फोन नंबर और वेबसाइट और डिस्क्रिप्शन सिमिलर होना चाहिए। उसके बाद साइटेशंस का जो मेजर साइटेशंस आपने कर लिया, उसके बाद आपको इंडस्ट्री साइटेशंस करने होंगे। इंडस्ट्री साइटेशंस का मतलब यह है कि आप जिस भी इंडस्ट्री में है, मान लीजिए कि आपका रेस्टोरेंट है, तो ऐसे केस में आपको मान लीजिए कि से जोमैटो, स्विगी, फूड पांडा, फूड पांडा, उबर ईट्स, इस टाइप के साइट्स में आपने लिस्टिंग कर ली है। सो वहाँ पे भी आपका name, address, phone number, website, ये सारे डिटेल्स सेम होने चाहिए। तो आपको इंडस्ट्री रिलेटेड साइटेशंस आपने कर लिए, मेजर साइटेशंस आपने कर लिए, उसके बाद जो है आपको करना होगा रीजनल साइटेशंस। मतलब आप जो भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट का भी कुछ साइटेशन साइट्स है, वहाँ पे भी आपको लिस्टिंग करना है। अगेन वहाँ पे भी आपको name, address, phone number, website, description, ये सारी चीज़ों को आपको सेम रखना है। तो ये सारे चीज़ें करने के बाद अब टाइम है कि आपका वेबसाइट बन चुका होगा। समझ लीजिए कि अभी स्टेप थ्री जो मैंने आपको बताया, स्टेप थ्री में आपका वेबसाइट बन चुका होगा, आपने लोकल लिस्टिंग जो है आपने कर दिए होंगे और लोकल लिस्टिंग करने के बाद जो है आपने सोशल मीडिया भी आपने क्रिएट कर दिया होगा, आपने डिफरेंट डिफरेंट साइटेशन साइट्स में भी आपने खुद को लिस्टिंग कर दिए होंगे। उसके बाद आपको आपका वेबसाइट को गूगल सर्च कंसोल में वेरीफाई करवा देने हैं। गूगल सर्च कंसोल में आपका वेबसाइट को वेरीफाई करवा देने हैं। ये हो गया फ्रेंड्स स्टेप थ्री हमने कंप्लीट कर लिया। अब ये सारे चीज को आपको कंटिन्यू करना है कम से कम एक डेढ़ दो महीने तक, वन मंथ या वन एंड हाफ मंथ या दो महीने तक आपको कंटिन्यू करना है। मतलब वेबसाइट तो वन टाइम टास्क है, लेकिन social media one time task नहीं है। सोशल मीडिया प्रोफाइल आपने एक बार बनाए, लेकिन उसके अंदर आपको काम तो कंटिन्यू करना पड़ेगा। साइटेशंस किसी एक साइट में बनाना वन टाइम टास्क है, लेकिन पचास साइट में बनाना है, सौ साइट में बनाना है, वो वन टाइम टास्क नहीं है। आपको तीस दिन में आपने तीस साइट में बनाया, या फिर आपने सिक्सटी डेज पे, दो महीने पे आपने सिक्सटी साइट पे बनाया, तो वो काम आपका कंटिन्यू रहेगा, ऑनगोइंग रहेगा। तो ये one month, one and half month या टू मंथ आपको करना है। अब तक आपको गूगल बिजनेस प्रोफाइल लेकिन क्रिएट नहीं करना है, ये आपने कर लिया और ये आपने कर रहे हैं। उसके बाद after a month, after one and half month, after two month आपको गूगल में जाके सर्च करना है। जैसे मैंने आपको स्टेप टू में बताया था, गूगल में आपने सर्च किया, सिमिलरली अभी स्टेप जो मैं आपको बता रहा हूं स्टेप फोर में, यहाँ पे अगेन आपको जाके गूगल में सर्च करना है, आपके नाम पे, आपके एड्रेस पे, आपके फ़ोन नंबर पे। अभी आपको डिलीट कुछ नहीं मानना है। तो अभी आप देखेंगे गूगल सर्च रिजल्ट पे आपका अकाउंट बहुत सारे जगह पे दिख रहा है। आपका फेसबुक प्रोफाइल दिखने लगा है, आपका जस्ट डायल प्रोफाइल दिखने लगा है, आपका ट्रेड ट्रेड इंडिया प्रोफाइल दिखने लगा है, आपका इंस्टाग्राम, आपका पिंटरेस्ट, आपका लिंक्डइन प्रोफाइल जो है गूगल में दिख रहा है, विजिबल हो रहा है। जबकि आपने पहले सर्च किया था।
उस टाइम पे ये विजिबल नहीं हो रहा था, नहीं दिख रहा था। जब आपका प्रोफाइल आपने गूगल में सर्च किए, नाम डाल के सर्च किए, एड्रेस डाल के सर्च किए, या फिर कंबाइन करके नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर ऐसे डाल के सर्च किए और आपके प्रोफाइल गूगल में जो है दिख रहा है, Google Business Profile नहीं, जो बाकी सारे प्रोफाइल है आपका फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर या फिर जस्ट डायल, इंडिया मार्ट, इस टाइप के प्रोफाइल जो दिख रहा है, यानी अभी आपके लिए गुड न्यूज होने वाला है। आपने गूगल में क्रेडिबिलिटी बिल्ड कर लिया, गूगल में आपने अपना औकात बिल्ड कर लिया, मतलब अब गूगल को आप कन्विंस कर सकते हैं, गूगल अपने आप कन्विंस हो जाएगा कि आप जेन्युइन बिजनेस हो, आप एक्चुअल में एग्जिस्ट करते हो और आपको Google Business Profile जो अकाउंट बनाने का या होने का आप जो है हंड्रेड परसेंट हकदार हो, आप कोई फेक बिजनेस नहीं हो, आप जो है सीरियस कमिटेड बिजनेसमैन हो, रेलिवेंसी, एक्यूरेसी ये सब आप में है। अभी जो है आपको राइट टाइम है आपका Google Business Profile क्रिएट करने का। सो, अभी नेक्स्ट स्टेप है, आपको ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो गया है और आपने गूगल में चेक कर लिया है, आपका दूसरे सारे साइट्स जो है वो दिखाई दे रहे हैं सर्च रिजल्ट में। अभी आपको गूगल में जाके Google Business Profile आपको क्रिएट करना है, जिस तरीके में क्रिएट करते हैं, जो नॉर्मल तरीके में क्रिएट करते हैं, आपको क्रिएट करना है। ध्यान रहे, जब आप प्रोफाइल करोगे वन शॉट सारे के सारे इंफॉर्मेशन भर दोगे, मतलब प्रोफाइल क्रिएट करते वक्त आधा इंफॉर्मेशन अभी भरा और आधा इंफॉर्मेशन आप छोड़ दोगे, ये गलती नहीं करना है। आपको सारे के सारे इंफॉर्मेशन, आपका नेम, एड्रेस, फोन नंबर, आपका working hours, attributes, product, services, everything जो है आपको आपका category, primary category, secondary category, मतलब business account, Google business profile create करने के लिए जो सारे डिटेल्स चाहिए वो आपको वन शॉट सारे भर देने हैं। उसके बाद उसी टाइम पे आपको वेरीफाई करा लेना है, वेरीफाई लेटर नहीं करने हैं, आपको उसी टाइम पे वेरीफाई कराना है। मेरा गारंटी है, एक हजार परसेंट गारंटी है, आपको दो सबसे इजीएस्ट verification मेथड एनेबल होगा, तीन verification मेथड आपको एनेबल होगा। इधर आपके टेक्स्ट मैसेज आएंगे, कोड आएगा, या फिर आपको फोन में जो फोन नंबर आपने डाले होंगे उसी फोन नंबर पे आपको कॉल में कोड आएगा, या फिर आपने जो आपका बिजनेस ईमेल आईडी आपने यूज करते हैं, जो बिजनेस ईमेल आईडी, जीमेल नहीं, बिजनेस ईमेल आईडी, तो जैसे आपका डोमेन के साथ रिलेटेड है, example info at R N D digital dot in, इस टाइप के, sales at R N D digital dot in, इस टाइप के जो आपके बिजनेस आईडी होंगे उसमें भी कोड आ सकता है। ये तीन मेथड सबसे इजीएस्ट है। कोड आया आपने डाल दिए, कोड आया आपने डाल दिए और इंस्टेंटली विद इन ए मिनट आपका प्रोफाइल हो जाएगा लाइव। हो सकता है आपने कोड डालने के बाद कुछ टाइम लगे, बैकएंड पे वेरीफाई होता है, बैकएंड पे प्रोसेस होने के लिए टाइम लगता है, लेकिन गारंटेड प्रोफाइल जो है लाइव हो जाता है। विद इन फ्यू मिनट्स आपका प्रोफाइल लाइव हो जाता है। हमने बहुत सारे लोगों के ये प्रोसेस में करवाए हैं, है ना। सो इस प्रोसेस में आपका गारंटी जो है लाइव हो जाएगा। अब अगर ये प्रोसेस पे आप आपका प्रोफाइल बनाते हैं, आपको बहुत सारे बेनिफिट। आपको लग रहा होगा यार इतना लंबा प्रोसेस है, आप तो बोल रहे थे इंस्टेंट वेरीफाई। भाई इंस्टेंट वेरीफाई हो जाएगा, लेकिन प्रोसेस तो करना पड़ेगा। मतलब बटन दबाया लाइव हो जाएगा ऐसा नहीं, इंस्टेंट वेरीफाई। अभी आपने अकाउंट बनाया, 10 मिनट में अकाउंट आपका लाइव हो गया। इसमें बेनिफिट्स बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको टॉप 3 बेनिफिट्स बताता हूँ। पहला बेनिफिट्स है कि जैसे ही आपका अकाउंट लाइव हो जाएगा ना, आपका प्रोफाइल रैंक करने लगेगा। आपका प्रोफाइल डे 1 से जो है आपका प्रोफाइल रैंक करने लगेगा। आपका प्रोफाइल सस्पेंशन प्रूफ हो जाएगा। आपका प्रोफाइल कभी भी सस्पेंड नहीं होगा। थोड़ा बहुत कम्युनिटी गाइडलाइंस आपने गलत भी कर दिए, थोड़ा सा वायोलेशन कर दिए, फिर भी गूगल में आपका क्रेडिबिलिटी बहुत अच्छा है, गूगल में आपने बहुत अच्छा अथॉरिटी बिल्ड करके रखा है, तो ऐसे केस में जो है गूगल आपको कंसिडर करेगा, मतलब आपका अकाउंट सस्पेंड नहीं करेगा। बहुत सारे केस में मैंने ऐसे देखा है गूगल आपको मेल भेजता है, भाई साहब आपने यहाँ पे ना ये गलतियां की हैं, थोड़ा सा सुधार ले। मतलब इतना अच्छा सपोर्ट गूगल करता है। और चौथा है आपका फ़ोन नंबर इंस्टेंटली, सॉरी तीसरा, आपका फ़ोन नंबर इंस्टेंटली लाइव हो जाएगा, फ़ोन नंबर रिव्यू में कभी नहीं जाएगा। प्रोसेस लंबा हो सकता है, लेकिन ये प्रोसेस को करने के बाद आपका profile instant live, instant ranking, suspension proof, review आप जो भी डलवाएंगे लाएंगे, पेड रिव्यू नहीं, जो आपके क्लाइंट डालेंगे वो भी आपके प्रोफाइल में दिखाई देगा, और डे 1 से रैंकिंग। अब आते हैं फ्रेंड्स कि ये मैंने आपको बता दिया प्रोसेस 1 और प्रोसेस 2। प्रोसेस 1 जो है आ, आपको पहले बता दिया, पहले वीडियो के 2-3 मिनट में मैंने प्रोसेस बता दिया, अभी वीडियो हो चुका है अराउंड 23 मिनट्स। प्रोसेस 2 भी बता दिया। अब आप पहले देखिए कि आप खुद कर सकते हैं क्या प्रोसेस 1 या प्रोसेस 2 आप खुद कर सकते हैं क्या। अगर आपको आंसर आता है कि यार मेरे से नहीं हो सकता है, प्रोसेस 2 मैं एग्जीक्यूट नहीं कर सकता क्योंकि इसमें टाइम लगने वाला है, टाइम देना होगा। अब अगर आपको लगता है कि ये आप कर सकते हैं तो कर लीजिए, जरूर कर लीजिए, मैं भी चाहूँगा आप कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि यार ये प्रोसेस जो है मेरे से नहीं हो पाएगा, आप श्योर हो नहीं हो पाएगा, तो प्लीज़ मत करना। अभी मैं आपको एक इंसिडेंट बताना चाहता हूँ। नॉर्मली गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे अकाउंट क्रिएट करने का मतलब खाली अकाउंट क्रिएट कर देना या फिर फ़ोन नंबर लाइव करवा देना या फिर प्रोफाइल सस्पेंशन हटा देना, उसका चार्जेस हमारा फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। हर रोज़ 25-50 लोगों के व्हाट्सअप आते हैं, कॉल आते हैं, ये 3-4 प्रॉब्लम्स को लेकर प्रोफाइल सस्पेंड हो गया है, अकाउंट क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं, नंबर लाइव करवा दो। जब हम फाइव थाउजेंड रुपीज़ चार्जेस बोलते हैं, कुछ लोगों के मान लो हार्ट अटैक आ जाता है, मतलब चार्जेस सुन के जो है ना उनको उनका मतलब सांसें बंद हो जाता है, ऐसे लगता है, बहुत सारे नहीं, मोस्ट ऑफ द लोगों के। तो मैं आपको सबसे पहले बोलना चाहूँगा, अगर आपके पास फाइव थाउजेंड रुपीज़ नहीं है तो मेरे पास प्लीज़ मत आना। आपके लिए दूसरा ऑप्शन है, 2-3 ऑप्शन है, सब टाइप के ऑप्शन है। मेरे कोर्स में दे रहा हूँ गूगल बिजनेस प्रोफाइल का, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे, वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं। पंद्रह सौ रुपया का कोर्स है, एकदम डिटेल्स में है, वहाँ पे आप उस कोर्स को कंज्यूम करके आप आपके प्रोफाइल के रिलेटेड सारे चीज़ें कर सकते हैं। पहला मैंने पाँच हज़ार बताया, आपके पास पाँच हज़ार नहीं है, आपको पाँच हज़ार सुन के आप चौंक गए, पंद्रह सौ रुपया मैंने आपको बताया, पंद्रह सौ रुपया कोर्स सुन के आप बोले अरे कौन पंद्रह सौ रुपया देगा, मेरे साथ तो ऐसे हो चुका है, ऐसे हो चुका है। अगर आपके पास पंद्रह सौ रुपया भी नहीं है, उसके बाद मेरे यूट्यूब प्लेलिस्ट में जाइए, यूट्यूब प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो है, अगर आप प्लेलिस्ट को प्रॉपर फॉलो करोगे आप कर लोगे। अब अगर मान लीजिए कि आपके पास पाँच हज़ार रुपया नहीं है, पंद्रह सौ रुपया आप नहीं पे करना चाहते हैं कोर्स में, या फिर फ्री फ्री वीडियो देख के आपको करने का टाइम नहीं है, तो यहाँ पे मैं आपको सुझाव देना चाहूँगा, आप बिजनेस मत करिए, कहीं पे ऑटो चलवा लीजिए, कहीं पे जॉब कर लीजिए, ये बाबू आपके लिए नहीं है, है ना। तो आप में से कुछ लोगों को बुरा लगेगा, लेकिन नो प्रॉब्लम, क्योंकि मुझे बुरा लगता है जब मैं पंद्रह सौ रुपया में कोई चीज़ ऑफर करता हूँ या फिर कोई फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मैं ऑफर करता हूँ और उसमें आप चौंक जाते हो, तो मुझे तो ज़रूर बुरा लगता है। सो इसके लिए ऐसे लोग प्लीज़ मुझे कनेक्ट ना करें, और मेरे वीडियो बहुत सारे हैं यूट्यूब में, उसको देख के आप कर लीजिए। नहीं कर पाए तो आपको आ, मुझे नहीं पता कौन हेल्प कर पाएगा। अभी आते हैं एक इम्पोर्टेंट बोनस जो मैं आपको इंट्रो में बताया था। अगर आपको लगता है कि आप नहीं कर पाएंगे, हम आपके लिए कर दे, बाबू कर देंगे, हम आपके लिए हंड्रेड परसेंट कर देंगे, गारंटी वाला कर देंगे, मतलब आपका प्रोफाइल। सो फ्रेंड्स, अभी अगर लगता है ये प्रोसेस टू आपको समझने के बाद अगर आपका लगता है कि यार ये हमसे नहीं हो पाएगा, हमको इतना टाइम नहीं है, हो सकता है हम गलती कर सकते हैं, या फिर दो महीना करने के बाद अगर नहीं हुआ तो क्या मेरा टाइम वेस्ट हो गया, आपके सारे बात बिल्कुल सही है। आप करते वक्त अगर प्रोसेस आपने ठीक से फॉलो नहीं किया तो नहीं होगा, आपने पहले दो चार दिन आपने किया उसके बाद आपको टाइम नहीं हुआ, बहुत सारे इफ्स एंड बट्स है, हो सकता है आप इसको कर नहीं पाएंगे, क्योंकि आप इसके करते चक्कर में आपके बाकी सारी चीज़ें भी कंप्रोमाइज़ हो सकता है, क्योंकि आप डिजिटल मार्केटर नहीं है। हम जितना प्रोफेशनली इसको मैनेज कर पाएंगे शायद आप उतने प्रोफेशनली नहीं मैनेज कर पाएंगे, क्योंकि हम खुद सालों से कर रहे हैं, हमारे पास टीम है। आप अकेले इस चीज़ को मैनेज करने के लिए कोशिश करोगे तो आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है। इसके लिए हमने इसका पेड प्रोग्राम लॉन्च किए हैं, यानी आपका गूगल बिजनेस प्रोफाइल को हम लाइव कर देंगे। इसमें चांसेस 90% 80% ऐसा नहीं, 100% लाइव कर देंगे अगर आपका बिजनेस जो है जेन्युइनली एग्जिस्ट करता है तो। अगर आपका लाइसेंस नहीं है, आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, हम आपके लिए लाइसेंस बनवा देंगे, हम आपके लिए डॉक्यूमेंट्स बना देंगे। आपका बिजनेस प्रोफाइल लाइव हो जाएगा, आपका बिजनेस प्रोफाइल वेरीफाई करवा देंगे, आपका बिजनेस प्रोफाइल पे जो है नंबर लाइव हो जाएगा, आपका बिजनेस प्रोफाइल सस्पेंड नहीं होगा। दूसरा, आप जब से आपका बिजनेस प्रोफाइल लाइव होगा तब से आप रैंक भी करने लगेंगे बहुत सारे कीवर्ड्स पे। ये सारे गारंटी मैं दे रहा हूं, मैं आपके लिए, आपके बिहाफ पे हम हमारे टीम कर सकते हैं। अब इसका अगर मैं टाइम का बताऊं, इसके लिए हमें लगेगा टू मंथ। अगर आप दो महीने देने के लिए तैयार है तो हम आपके लिए ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। प्रोफेशनली आपका अकाउंट क्रिएट करके, उसको मैनेज करके, उसका लोकल एसईओ करके, आपका प्रोफाइल में नंबर लाइव करके, आपको रैंकिंग करके आपका प्रोफाइल आपको हैंडओवर कर सकते हैं। इसके लिए टाइम लगेगा दो महीना, जिसमें आपको स्ट्रगल नहीं करने पड़ेंगे, डे वन से जो है आप रैंक करने लगेंगे। अब मैं अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए करूं तो स्ट्रेट वे मैं चार्ज बताना चाहता हूं। कॉन्ट्रैक्ट टाइम रहेगा टू मंथ। टू मंथ का जो हमारा चार्जेस है वो है थर्टी थाउजेंड। ये थर्टी थाउजेंड चार्जेस जो है ये नॉन नेगोशिएबल चार्जेस है, एक रुपया हम यहाँ बार्गेन नहीं करते हैं और हम बार्गेन में बिलीव भी नहीं करते हैं। तो थर्टी थाउजेंड चार्जेस आपको पे करना होगा। चार्जेस में हमने थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी रखे हैं, आपको एडवांस देना पड़ेगा फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ काम स्टार्ट करने के लिए, और उसके बाद वन मंथ जब कंप्लीट होगा उस टाइम पर आपको नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट आपको देना होगा टेन थाउजेंड रुपीज़। और जब आपका सेकेंड मंथ कंप्लीट होगा, जब हम आपको आपके प्रोफाइल हैंड ओवर करेंगे, आपके प्रोफाइल के बारे में डेमो देंगे, थोड़ा बहुत आपके प्रोफाइल के बारे में ट्रेनिंग देंगे कि आपको आगे जाके इस प्रोफाइल को कैसे एग्जीक्यूट करना है, कैसे मैनेज करना है, डू एंड डोंट्स क्या है, पूरा चेकलिस्ट आपको बना के देंगे। उस टाइम पे आपको जो है फाइव थाउजेंड रुपीज़ देना है। इसमें एक बहुत बड़ा बोनस आपको देने वाले हैं, हम पूरे दो साल का चेकलिस्ट आपको बना के देने वाले हैं, जहां पे आप दो महीने के बाद आप खुद आपके बिजनेस को उस चेकलिस्ट के चेकलिस्ट के बेसिस पे आप खुद मैनेज कर सकते हैं, आप खुद प्रो बन जाएंगे, फिर आपको किसी को ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर दो महीने के बाद आपको कोई हेल्प चाहिए, टू टू सिक्स मंथ तक आपको पर्सनल हेल्प या वन टू वन हेल्प करेंगे, जिसमें हम कोई चार्जेस नहीं लेंगे। जो पहले हमने थर्टी थाउजेंड रुपीज़ लिए होंगे, उस थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में टू मंथ से लेकर सिक्स मंथ तक जो है हम फ्री कंसल्टिंग आपको देंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे से ये थर्टी थाउजेंड वाले सर्विस आप लेना चाहते हैं, गारंटेड वाले सर्विस लेना चाहते हैं, जिसमें प्रोफाइल लाइव हो जाएगा, रैंक करेंगे, नंबर वेरीफाई होगा, सस्पेंशन प्रूफ हो जाएगा, तो आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे या कॉल पे। अगर आपका कोई डाउट है मुझे डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर जो है वो eight double three nine eight one four time eight है। सो आपको डिस्क्रिप्शन पे भी नंबर मिल जाएगा। फिर से नंबर रिपीट कर रहा हूँ, eight double three nine eight one eight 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 eight, मतलब लास्ट में फोर टाइम एट है। सो फ्रेंड्स, आप इंस्टेंट verification प्रोसेस को जरूर चेक करें। चेक करने के बाद आप डिसाइड करें, खुद कर लीजिए। हमारा पेड सर्विस भी आपके लिए हमेशा ओपन है। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, वीडियो बहुत लंबा हो गया, अगर पसंद आया होगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Thank you so much.